नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं कि ipl के 16वें संस्करण का आप पूरा एंजॉय कर रहे होंगे। आज के इस वीडियो में क्रिक बाउंसर आपको दिखाएगा ipl का ब्लैक डे, जब चौकों छक्कों और धड़ाधड़ विकेट गिरने वाला यह रोमांचक ipl बन गया था भारतीय दिग्गजों में दरार की वजह। एक हो गया था आंसू आंसू तो दूसरे पर लगा था भयानक बैन। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे फिर वही पुरानी गुजारिश की कृपया हम जैसे न्यू यूट्यूबर को भी अपना प्यार देते रहें ताकि इस तरह के शानदार वीडियो आपके बीच लाने में दिलचस्पी बनी रहे। दोस्तों कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना आशीर्वाद बनाए रखें। दोस्तों Indian Premier League की शुरुआत साल 2008 में हुई थी। इस लीग ने आते ही धूम मचा दी थी। पहले ही मैच में रनों की इतनी बारिश हुई कि दर्शक रोमांच से भर गए। कोलकाता नाइट राइडर्स के ब्रेंडन मैकलम ने पहले ही मैच में तूफानी शतक जड़ा था। पहले सीजन में सब कुछ अच्छा चल रहा था, लेकिन फिर ऐसा विवाद हुआ था जिसने पूरे क्रिकेट जगत को हिला दिया था और आज भी वो किस्सा याद किया जाता है। इसे ipl के सबसे बड़े विवादों में जगह मिली और यह ipl का सबसे बड़ा काला दिन था। हम बात कर रहे हैं Harbhajan Singh और श्रीसंत के बीच हुए विवाद की। ये वो विवाद था जब Harbhajan Singh ने श्रीसंत को थप्पड़ मार दिया था। हरभजन उस समय सचिन तेंदुलकर की कप्तानी वाली mumbai indians का हिस्सा थे, तो वहीं श्रीसंत युवराज सिंह की कप्तानी वाले किंग्स इलेवन पंजाब के लिए खेला करते थे। ipl के पहले सीजन में मुंबई का सामना पंजाब से था। मुंबई के नियमित कप्तान सचिन तेंदुलकर इस मैच में नहीं खेल रहे थे, लिहाजा Harbhajan Singh टीम की कप्तानी कर रहे थे। मैच मोहाली स्टेडियम में था। पंजाब ने इस मैच में 66 रनों की जीत हासिल की थी। मैच के बाद दोनों टीमें जब हाथ मिला रही थी, उसी दौरान श्रीसंत ने हरभजन से कुछ ऐसा कह दिया कि हरभजन का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया और उन्होंने श्रीसंत को थप्पड़ मार दिया। इसके बाद टीवी पर श्रीसंत को रोते हुए देखा गया था। वीआरबी सिंह उन्हें चुप करा रहे थे। इस घटना के बाद बीसीसीआई ने हरभजन के खिलाफ सख्त कदम उठाया और उन्हें पूरे सीजन के लिए बैन कर दिया था। ipl का वह सीजन कोई नहीं भूल सकता है, क्योंकि कह सकते हैं कि इसका आगाज ही थप्पड़ से हुआ था। आज भी उनके इस थप्पड़ की गूंज क्रिकेट जगत और फैंस के बीच सुनाई देती है। दरअसल ऑफ स्पिनर Harbhajan Singh ने मोहाली में अपने मैच के बाद जब किंग्स इलेवन पंजाब के एस श्रीसंत को थप्पड़ मारा था तो उन्हें इस सीरीज के बाकी 11 मैचों के लिए बैन तो किया ही गया, साथ ही मैच फीस के 3.75 करोड़ रुपए से भी वंचित होना पड़ा था। भारतीय टीम के तेज गेंदबाज एस श्रीसंत ने इस थप्पड़ कांड पर खुलासा करते हुए कहा था कि वह भज्जी को उस समय सजा नहीं दिलाना चाहते थे, इसलिए रोए थे, ना कि थप्पड़ खाने की वजह से। लेकिन इस बात में सच्चाई कम, समझौता करने की कहानी ज्यादा सटीक बैठती है। हालांकि Harbhajan Singh ने उस थप्पड़ के लिए 11 साल बाद श्रीसंत से माफी मांग ली थी, लेकिन उसके बाद 2007 टी ट्वेंटी विश्व कप और 2011 एक दिवसीय विश्व कप के मैच में विनिंग टीम का हिस्सा रहे एस श्रीसंत को 2013 में मैच फिक्सिंग विवादों में गिरफ्तार होना पड़ा था। राजस्थान रॉयल्स के श्रीसंत व उनके दो साथी खिलाड़ी अजीत चांडीला और अंकित छवन को बीसीसीआई ने इस आरोप के बाद तीनों खिलाड़ियों पर लाइफ टाइम बैन कर दिया था, जिसके बाद उन्हें सुप्रीम कोर्ट से बैन से मुक्ति मिल गई थी। दोस्तों, ipl में Harbhajan Singh और श्रीसंत के बीच हुए विवाद को कोई नहीं भूल सकता और इसे आज भी ipl के दौरान हमेशा याद किया जाता है, क्योंकि ipl मैचों में अंतिम गेंद तक इस कदर रोमांच भरा होता है और खिलाड़ी थोड़ी सी गलती पर इस तरह एक दूसरे पर भड़कते हैं कि इस तरह की घटनाएं सामने आ ही जाती है। खैर, अभी ipl का यह सोलहवां सीजन खत्म होने में समय है, तब तक और भी दिलचस्प जानकारियों को लेकर आप सभी दर्शकों के बीच आता रहूंगा। दोस्तों, अगर यह वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर अपना प्यार व आशीर्वाद जरूर दें। धन्यवाद।